Welcome back to the channel jivan ek sapna। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त ब्रजमोहन। तो आज के अपने इस वीडियो में मैं दोस्तों सिर्फ पॉजिटिव ही बातें बताने वाला हूं Kedarnath के बारे में। मैंने अपने पिछले वीडियो में निगेटिव बातें बताई थी जो बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आई और उन्होंने निगेटिव ही कमेंट किए। कुछ लोगों ने तो मुझे गालियां भी दी, लेकिन I don't care, जैसा जिसको समझ में आता है वो वैसे कमेंट करता है। तो दोस्तों हर चीज़ के दो पहलू हुआ करते हैं, निगेटिव भी होता है और पॉजिटिव भी। तो मैंने उस वीडियो में सारी निगेटिव बातें ही बताई थी, क्योंकि कुछ लोगों ने मुझसे पूछा था कि Kedarnath में क्या-क्या परेशानियां हैं, तो मैंने सिर्फ परेशानियों वाला ही एक वीडियो बना दिया था। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे लिंक है, वहाँ पे जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। Kedarnath की यात्रा दोस्तों शुरू होती है haridwar से। haridwar uttrakhand में है और वहाँ तक पहुँचने के लिए आपको ट्रेन और फ्लाइट की व्यवस्था है। फ्लाइट तो haridwar तक नहीं आती है, देहरादून तक आती है, लेकिन सारे देश से haridwar तक ट्रेन ज़रूर आती है। तो दोस्तों haridwar या Rishikesh से शुरू होती है Kedarnath की यात्रा। और अगर आप वहाँ पे अपने पर्सनल टैक्सी बुक करते हैं तो उससे भी जा सकते हैं, और अगर आप बस से बाया बस जाना चाहें तो वहाँ भी जा सकते, बाया बस पहुँच सकते हैं। तो दोस्तों बस के लिए आपको बुकिंग करानी होगी एक दिन पहले, और अगर भीड़ नहीं है तो आपको आराम से बस में सीट मिल जाएगी और वहीं से शुरू होगी आपकी रोमांचक यात्रा। दोस्तों अगर आप पहाड़ी इलाके में नहीं रहते हैं और पहाड़ों को देखने के शौकीन हैं तो आपका रोमांचक मन वहीं से शुरू हो जाएगा और तरह तरह के आपको रोमांचक सीन देखने को मिलेंगे और बहुत ही पहाड़ों की वादियाँ देखने को मिलेंगी और आप एक अच्छी एनर्जी महसूस करेंगे वहाँ पे। अच्छा, पॉजिटिव बातों में दोस्तों वहाँ पे जब हम लोग पहाड़ों में पहुँचते हैं तो वहाँ पे फूल फुल वहाँ पे ऑक्सीजन होता है। अपने यहाँ तो काफ़ी प्रदूषण होता है, लेकिन पहाड़ों में बहुत ही ऑक्सीजन है, वहाँ पे पेड़ ज़्यादा है इसलिए फुल ऑक्सीजन होता है। और जब हम यात्रा शुरू करते हैं तो जब पहाड़ी इलाका आता है तो वहाँ पे थोड़ी-थोड़ी ठंड लगने लगती है, और ठंड जब हल्की सी लगने लगती है तो अपने यहाँ तो काफ़ी गर्मी होती है, क्योंकि जून में लोग जाते हैं तो वहाँ पे लोगों का मूड भी फ्रेश होता है और कुछ गर्मी से भी राहत मिलती है और ए, फुल ऑक्सीजन होने की वजह से ए, बहुत अच्छा लगता है और शरीर को एक नई ऊर्जा मिलती है।
जैसे जैसे दोस्तों हम पहुँचेंगे केद sonprayag, Rishikesh से जब हम sonprayag पहुँचेंगे तो ये देखिए यहाँ पे ये sonprayag का मार्केट है। और ये ऊपर जो हॉल बने हुए हैं ये शटर से दिखाई दे रहे हैं। दरअसल ये शटर नहीं, ये हॉल बने हुए हैं। यहाँ पे रुकने के लिए तीन सौ रुपये में एक लोगों को रखने के लिए मिल जाता है। सस्ता है, लेकिन भीड़ में दोस्तों नहीं मिलता। अगर भीड़ में नहीं जा रहे हैं आप तो आपको आराम से यहाँ पे रूम मिलेंगे और होटल भी मिल जाएंगे। अगर आप हॉल में रुकना चाहते हैं तो हॉल भी मिल जाएंगे और वहाँ से आप पहाड़ियों के वादियों का आनंद ले सकते हैं। पीछे मंदा मंदाकिनी जी की झरना निकला हुआ है और जो मंदाकिनी जी पीछे से निकली हुई हैं वहाँ पे आप नहा सकते हैं। काफ़ी फ्रेश महसूस करेंगे आप वहाँ पर और शाम को आप वहाँ पे घूम सकते हैं। और वहाँ से जाने के बाद में आप ए, अपने खाना वाना खा के अपने रूम में आराम कर सकते हैं और सुबह जल्दी उठ के Kedarnath की यात्रा पे निकल सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आपको टैक्सी मिल जाएगी, कोई परेशानी नहीं होगी। अगर आप भीड़ नहीं है तो थोड़ी देर लाइन में लगना पड़ेगा और आपको आराम से टैक्सी मिल जाएगी, वो आपको पहुंचा देगी गौरीकुंड। गौरीकुंड से यात्रा शुरू होती है। वहाँ से आपको खच्चर और घोड़े अवेलेबल हैं, बहुत सारे घोड़े आपको दिखाई देंगे। आप कुछ कोई भी घोड़ा बुक कर लीजिएगा। तेईस सौ रुपये बहुत ज़्यादा नहीं है दोस्तों, क्योंकि एक जो घोड़ा लेके जाता है वो दो दिन में लौटता है और एक एक साथ में घोड़े के पैदल जाता है तो उसका सीजन का जो रेट होता है, क्योंकि यही कमाई होती है दो महीने की उसकी, और वो उसके बाद साल भर उन्हीं पैसों से अपना परिवार चलाता है। तो तेईस सौ रुपये कोई ज़्यादा नहीं है, लोग मैनेज करते हैं। बाईस किलोमीटर का ट्रैक है तो आराम से उस पर आप जाइए और फुल वादियों का आनंद लेते हुए जाइए। बहुत ही आपको एक तरीके से मज़ा आएगा दोस्तों, पहाड़ों की वादियाँ का फुल आनंद आएगा आपको। और जब जे जैसे ही जैसे आप आगे बढ़ेंगे तो एक सुहाना मौसम आपको दिखाई देता रहेगा। और आप जब वहाँ पे जाएंगे तो अपने साथ एक छाता और एक टार्च और जो आपके शूज़ लेके जाना है वो आपको वाटरप्रूफ शूज़ लेके जाना है। और अगर आपके पास वाटरप्रूफ शूज़ नहीं है तो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से आप शॉपिंग कर सकते हैं वाटरप्रूफ जूतों की, अमेज़न से मंगा सकते हैं। तो मैं लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और दोस्तों अगर आप पावर बैंक लेके जाना नहीं चाहते हैं तो आपको दिक्कत हो सकती है, आप पावर बैंक लेके जाइएगा। और अगर आपके पास पावर बैंक नहीं है तो मैं उनका उसका भी लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप बाय कर सकते हैं पावर बैंक। और पावर बैंक होने से आपको ये फ़ायदा रहेगा क्योंकि वहाँ पे आपको बार-बार चार्जर और लाइट की व्यवस्था ढूंढनी नहीं पड़ेगी और पावर बैंक आपके पास सेफ रखिएगा और वहीं से आप अपना फ़ोन चार्ज कर लीजिएगा और आपको फ़ोटो, सेल्फी और वीडियो बनाने में मदद मिलेगी। आपका फ़ोन बिल्कुल भी डाउन नहीं होगा। अगर रास्ते में डाउन हो जाता है तो आप उसको चार्ज कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये थोड़ी दूर चलने के बाद ये झरना आएगा और ये मंदाकिनी और सरस्वती जी का जो झरना है, संगम के बाद में जो जल निकलता है वो यहाँ पे है। और यहाँ पे कुछ लोग स्नान कर रहे हैं। देखिए बहुत ही ठंडा यहाँ का पानी होता है, जो जल होता है बहुत ही ठंडा होता है और इसमें नहाने के बाद एक नई ऊर्जा का संचार होता है। और यहाँ का पानी पानी की तो आप जो पूछिए ही मत, बिस्लेरी है। ये देखिए, ये पानी भरने गई थी झरने से, लेकिन फिसल गई थोड़ी सी, तो इनको एक लड़का खड़ा था, उसने पानी भरा और इनको दोबारा फिसल गई तो इन्हें पकड़ा एक लड़के ने और आराम से इन्हें बाहर कर दिया और उसने झरने से पानी भर के इनको दे दिया। तो बहुत ही पानी शुद्ध होता है और, और अगर आपका ए, बिस्लेरी पानी पीने का मूड है तो बिस्लेरी भी मिल जाएगी, लेकिन बिस्लेरी चालीस रुपए की बोतल मिलती है, क्योंकि वहाँ पे पानी ले आने में किराया देना पड़ता है घोड़े का, इसलिए उसमें उसका रेट बढ़ जाता है। और जितनी ऊंचाई पे सामान ले जाना होता है तो किराया ज़्यादा बढ़ जाता है, घोड़ों से ही खच्चर से ही जाता है और तेईस सौ रुपये में चार पाँच पेटी ही ले जा पाता है, इसलिए उसको चालीस रुपये में बेचना उसकी मजबूरी होती है दुकानदार की। जो वहाँ पे शॉप वगैरह होती हैं उनकी जो भी सामान होता है सब कॉस्टली होता है, क्योंकि उनकी मजबूरी होती है, क्योंकि उन्हें किराया भी ऐड करके लेना होता है। ऐसे नज़ारे तो दोस्तों कहीं भी नहीं देखने को मिलेंगे और आप जब यात्रा से लौटेंगे तो एक नई ऊर्जा रहेगी आपके पास और आप हमेशा याद करेंगे इस यात्रा को, क्योंकि मैं भी जब से होके आया हूँ बस यात्रा को ही याद कर रहा हूँ। और अगर मैं कभी दोबारा गया तो अच्छा, और नहीं तो पूरी ज़िंदगी इस यात्रा को याद करता ही रहूँगा और बाबा जी के दर्शनों को कोशिश करूँगा दोबारा पाऊँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये कितनी हरियाली और यहाँ पे खाने का आनंद भी लेते जाइएगा। होटल बने हैं ऊपर और थोड़ा कॉस्टली है, लेकिन ए, मैंने आपको बताया कि किराए की वजह से थोड़ा कॉस्टली हो जाता है, लेकिन आप खाते पीते जाइए और आराम से यात्रा कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आप सुबह से अगर पाँच बजे से यात्रा शुरू करते हैं तो आराम से आपके पास चार बजे तक का टाइम है यात्रा पूरी करने का। आप इंजॉयमेंट करते हुए जाइए और फ़ोटो सेल्फी सब कुछ लेते हुए, वीडियो बनाते हुए जाइए, और क्योंकि ऐसी वादियाँ आपको दोबारा आने पर ही दिखाई देंगी और इन वादियों को आप अपने साथ अपने याद में संजो के ले जाइएगा। ये देखिए ग्लेशियर होते हैं ये पहाड़ों में, जो बर्फ़ के ग्लेशियर होते हैं। ये देखिए ये ग्लेशियर है और ये पक्का बर्फ़ है बिल्कुल। जब इसको बहुत मजबूती से काटा जाता है तब ये कटता है, बाकी ये बारिश अगर होती है तो ग्लेशियर पिघलता नहीं तो बिल्कुल भी नहीं प-, पिघलता है और इसके ऊपर से आराम से निकल सकते हैं। फिसलन ज़्यादा नहीं होती है, बारिश होने पे हो सकता है फिसलन हो जाए, लेकिन इसके ऊपर से निकलने पर कोई भी दिक्कत नहीं होती है। और वहाँ पे हेलीकॉप्टर सेवा भी है, अगर आपने पहले से ऑनलाइन बुकिंग कर रखी है तो आप आराम से नज़ारों को देखते हुए वाया हेलीकॉप्टर जा सकते हैं। और ये देखिए, अगर वहाँ पे रास्ता थोड़ा गड़बड़ हो जाता है तो वहाँ पे जो लोग रास्ता सही करने वाले होते हैं वो तुरंत वहाँ पे रास्ता सही करते हैं। धीरे धीरे आप पहुँचेंगे Kedarnath बेस कैंप पे और वहाँ पे बहुत सारे टेंट लगे हुए हैं। अगर आप भीड़ में जाएंगे तो थोड़ी दिक्कत हो, हो सकती है, लेकिन आप भीड़ नहीं होगी तो आपको आराम से टेंट मिल जाएगा और तीन सौ रुपये पर हेड में आप वहाँ पे रात भर रुक सकते हैं। और अगर आप वीआईपी लेना चाहते हैं कॉटेज तो आठ हज़ार छः हज़ार में आठ दस लोगों का होता है। और एक वीआईपी कॉटेज मंदिर के पास में भी है, उसमें छः सौ रुपये पर हेड के हिसाब से हॉस्टल है, उसमें छः सौ रुपये पर हेड के हिसाब से हॉस्टल में एक बेड मिल जाता है। आप वहाँ पर भी रुक सकते हैं, जैसी आपकी सुविधा हो, जैसा आप चाहें। और सुबह जल्दी उठ के आप लोग ए, अगर शाम को पहुँच गए हैं तो शाम को दर्शन करना चाहें तो बाबा जी के दर्शन कर सकते हैं। सुबह लाइन लगती है, ये देखिए लाइन लगी हुई है। भक्त जब ज़्यादा होते हैं तो लम, लाइन लंबी हो जाती है, लेकिन जब भीड़ कम होती है तो लाइन ज़्यादा नहीं होती है। देखिए लोग लाइन में लगे हुए हैं और ए, अपने दर्शन का इंतज़ार कर रहे हैं। मैं भीड़ में गया था इसलिए मुझे काफ़ी दिक्कत हुई। ये देखिए काफ़ी लंबी लाइन लगी है और ए, अगर भीड़ में आप जाएंगे तो चार चार घंटे तक लग सकते हैं दर्शन में। लेकिन अगर आप ए, सीजन नहीं होगा, जैसे जुलाई या अगस्त में जाते हैं तो वहाँ पे बहुत ही कम लोग आते हैं। आपको हर चीज़ की कोई चीज़ की दिक्कत नहीं होगी और हर चीज़ की सहूलियत मिलेगी। उसके बाद में जब आप बाबा जी के दर्शन करने जाते हैं, अगर आप इक्कीस सौ रुपये मैनेज कर सकते हैं तो आप ये यहाँ से एंट्री गेट है, ये इक्कीस सौ रुपये लोग पर्ची कटाए खड़े हुए हैं। यहाँ से डायरेक्ट मंदिर में पहुँच जाते हैं, बाकी लोग नॉर्मल लाइन में लग के आते हैं। और अगर आप इक्कीस सौ रुपये मैनेज कर सकते हैं तो आप इक्कीस सौ की पर्ची कटा के तुरंत दर्शन भी कर सकते हैं। ये देखिए नंदी जी हैं और ये मंदिर के सामने ही बैठे रहते हैं। और ए, ये 2013 में जब यहाँ पे ए, पानी मतलब प्रलय आया था तो ये बिल्कुल सेफ हो गए थे, इन्हें कुछ नहीं हुआ था। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि पूरी यात्रा में आपको नए नई चीज़ें देखने को मिलेंगी, नया एहसास होगा, आपको एक नई ऊर्जा मिलेगी, मालूम होगा कि ए, कि मैं किसी जन्नत में आ गया हूँ और वहाँ की जो वादियाँ हैं वो देखते ही बनती हैं। मैं अपने शब्दों में बयां नहीं कर सकता दोस्तों कि वहाँ पे कितना अच्छा लगता है, मैं बता नहीं सकता हूँ। और इस बाबा जी के धाम को अगर आप नहीं गए हैं तो एक बार ज़रूर कोशिश कीजिएगा वहाँ के दर्शन करने के बाबा जी के, क्योंकि यही बस आदि और अंत है भगवान भोलेनाथ ही। तो अगर आप मन है एक बार दर्शन करने का तो आप ज़रूर जाइएगा और बाबा जी के दर्शन कीजिएगा। और अगर आप आप मतलब या मई में कपाट खुल जाते हैं, अगर आप मई में जाना चाहें तो थोड़ी कम भीड़ होती है, उसके बाद जून में तो भीड़ थोड़ी बढ़ जाती है और जुलाई और अगस्त में थोड़ी बारिश में दिक्कत हो सकती है, लेकिन बहुत सारे लोग दर्शन जाते हैं। बाबा जी चाहें तो कुछ नहीं होगा और इसलिए जब भी यात्रा करने का आपका मन हो आप जा सकते हैं। बाबा जी स्वयं रक्षा करते हैं हर यात्री की, अपने भक्त की। तो यहाँ पे पूजा अर्चना अगर आप करना चाहें तो बाहर से भी बाबा जी की कर सकते हैं और अंदर भी टाइम दिया जाता है, दर्शन आराम से कराए जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। और अंदर सिंगल लाइन हो जाती है तो वहाँ पे आराम से आप शिवलिंग के दर्शन कर सकते हैं बाबा जी के, केदार जी के। और जब आप दोस्तों इस यात्रा से वापस लौटेंगे तो आपको एक सुखद अनुभूति का एहसास होगा और आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा और आप साल भर ए, आपको एक एनर्जी मिलती रहेगी। और जो हम लोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी में थकान महसूस करते हैं, काम करते करते थक जाते हैं, तो यहाँ पे जाने के बाद आपको एक नई ऊर्जा मिलेगी, थकान सारी भूल जाएंगे आप और आपको साल भर ये यात्रा याद आएगी। और वहाँ पर काफ़ी दुकानें भी हैं, आप प्रसाद लेके आइएगा और लोगों के लिए जो आपके सगे संबंधी हैं उनके लिए भी कुछ लेके आइएगा। तो इन वादियों को अपने जहन में संजो के रखना दोस्तों और कैमरे में कैद करके लाना और आपको हमेशा याद रहेंगी बाबा Kedarnath की घाटी की ये वादियाँ। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो नीचे रेड बटन है दोस्तों, उस पे जाके आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। और मेरे और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पे आइए, मैंने Kedarnath के संबंध में बहुत सारे वीडियो बनाए हैं। और अगर आपको किसी तरीके की जानकारी हो, अगर आपकी किसी भी तरीके की जानकारी चाहिए तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपको हर तरीके की जानकारी दूंगा। और मिलेंगे फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय बाबा Kedarnath, ओम नमः शिवाय, जय भोले।